google photos में locked folder kaise बनाएं। दोस्तों यदि आप भी google photos का इस्तेमाल करते हैं और उसमें lock folder बनाना चाहते हैं जिसकी जिसमें आपकी गुप्त फ़ोटोएँ अपलोड करके आप रख सकते हैं, तो बने रहिए इसी वीडियो में, वीडियो आपको लास्ट तक देखना है। दोस्तों मैं हूं आपका अपना धीरेन्द्र सिंह बिष्ट। अभी आप देख रहे हैं technetme और चैनल पर नया है चैनल सब्सक्राइब कर देना, जिससे भविष्य में आपको google photos संबंधित और भी अच्छी अच्छी वीडियो मिलती रहेंगी। तो दोस्तों चलिए जानते हैं आपको lock folder kaise बनाना है। दोस्तों यदि आप भी google photos के अंदर अपना lock folder, private lock folder बनाना चाहते हैं तो आपको करना कुछ नहीं है, आना इधर है, देखो फोटोज़ के ऑप्शन पर क्लिक करना है, एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। अगर मान लीजिए आपने, आप इस फ़ोटो को, इस फ़ोटो को और इस फ़ोटो को लेकर एक फोल्डर बनाना चाहते हैं तो आपको करना क्या है, देखो ऐड टू का ऑप्शन आ जाएगा यहाँ पे, इसके ऑप्शन पर क्लिक करना है और ये नहीं हटा रहा तो आपके सामने और भी ऑप्शन आ जाएंगे। देखिए यहाँ पे मूव टू locked folder कोने में आएगा, तो आपको करना क्या है, कोने के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे सेटअप locked folder का ऑप्शन आपके सामने खुलकर आ जाएगा। तो आपको करना क्या है, सेटअप ऑप्शन पर क्लिक करना है और इसको फिंगरप्रिंट से ओपन कर लेना है और locked folder backup is off, समझ गए। Photos and videos in lock folder that are backed up won't be kept if you switch device factory delete the Google Photos app. मतलब लॉक्ड अभी इसमें क्या है, बैकअप ऑफ है, तो इसलिए यह कह रहा है कि ये रेगुलर नहीं रख सकते इनको बैकअप करके, इसलिए हमें इसको ऑन करना, डाटा बैकअप को ऑन करना होगा। हम कंटिन्यू करेंगे, मूव टू locked folder के ऑप्शन पर क्लिक करके हम मूव कर देंगे और ये locked folder के अंदर मूव हो रहे हैं फ़ोटो हैं। ये देखिए तीन चार फ़ोटो हैं जो कि हमारे locked folder के अंदर मूव हो चुके हैं। तो इसमें करना क्या, अगर आप देखना चाहते हैं lock folder, तो अगर दोस्तों मान लीजिए आपको lock folder नज़र नहीं आ रहा है यहाँ से, देखो यहाँ से कोई lock folder तो आपको नज़र आएगा नहीं, तो आपको करना क्या है, देखो आना है लाइब्रेरी के ऊपर। जैसे लाइब्रेरी के ऊपर आप आओगे तो यहाँ पे यूटिलिटीज का ऑप्शन आपको नज़र आएगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लियर एंड कटर के ऑप्शन में काफ़ी सारे ऑप्शन हैं, एनिमेशन कोलाज मूवी है ना, move to photo archive, free up up space, import photo नजर आएगा, लाएगा locked folder. तो यहाँ lock folder के ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपका जो भी फिंगरप्रिंट है और सिस्टम है ये मांगेगा। ये मांगते हैं दोस्तों बैकअप lock folder. जैसे आप टर्न ऑन करोगे ना, जितनी फ़ोटो होंगी वो बैक लॉक्ड में आ जाएंगी, इसलिए ठीक है इसको नहीं करना अभी एक बार। आपकी इच्छा अनुसार आप इस टाइम पे टर्न ऑन कर सकते हैं, ठीक है, हमें अभी नहीं करना, डू नॉट बैकअप करके ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, हमारे तीन फोटो यहाँ पर नज़र आ जाएंगी। और ये फ़ोटो ऐसी हैं जो कि अब फ़िलहाल में ऑलरेडी अपलोडेड थी, तो इसलिए हाथों हाथ आ गई हैं। बाकी और फ़ोटो ऐड करनी है तो आपको प्लस के ऑप्शन पर क्लिक करना है और फ़ोटो आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों आपने देखा किस प्रकार से हमने हमारे Google photos के अंदर lock folder को सेटअप किया, उसमें लॉक लगाया और उसके बैकअप सिस्टम को टर्न ऑन टर्न ऑफ कर ऑफ भी आपको करके बताया, इसके मतलब कैसे किया जाता है ये भी आपको बताया। तो आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और इस वीडियो से आपको इस वीडियो से आपने अवश्य कोई ना कोई जानकारी ली होगी और चीज़ें सीखी होंगी। आशा करता हूँ कि आपकी भी फ़ोटो एकदम सेफ़ और प्राइवेट में रखी हुई होंगी। और दोस्तों अगर आपको Google photo से संबंधित कोई और समस्या आती है, इससे संबंधित कोई और प्रॉब्लम आती है तो कमेंट बॉक्स के ज़रिए हमें बताइए। तो मिलते हैं किसी अच्छी सी वीडियो में, देखते रहिए TechnetMe. और चैनल एक बार सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों, चैनल एक बार नया नया है और हमें एक इस चैनल को काफ़ी आगे तक लेकर जाना है, आपके सहयोग से ही होगा। चैनल सब्सक्राइब कर लेना यार।